तैयार। आज Physics में मचाते हैं।
Will a current loop placed in a magnetic field always experiences a zero force? Answer is again no. तो देखो यहाँ पे दो पार्ट है, दो तरह की फील्ड हो सकती है तुम्हारी। एक तो तुम्हारी यूनिफॉर्म magnetic field हो सकती है, दूसरी तुम्हारी हो सकती है नॉन यूनिफॉर्म magnetic field. एक तुम्हारी यूनिफॉर्म magnetic field हो सकती है, दूसरी तुम्हारी हो सकती है नॉन यूनिफॉर्म magnetic field. बात समझ में आई क्या, है ना? हाँ। तो देखो यूनिफॉर्म magnetic field में तुम्हारा नेट Force हमेशा देखो, तुम किसी भी वायर को रख दो, लूप को रख दो, मान लो इसका म्यू वेक्टर यहाँ पर है ना, मैग्नेटिक मोमेंट है ना, और मान लो magnetic field, magnetic field तुम्हारी यहाँ पर है, तो इसमें टॉर्क आ सकता है, पर नेट Force तुम्हारा zero रहेगा, तुम्हारा नेट Force zero रहेगा। तो यूनिफॉर्म फील्ड में अगर ये बात करें, will a current loop placed in a uniform magnetic field? Yes, अगर यूनिफॉर्म magnetic field है तो Force हमेशा zero रहेगा। This is just like electric dipole. Electric dipole को आप इलेक्ट्रिक फील्ड में, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हो तो Force zero रहता है, टॉर्क आ सकता है ना। पर जब नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में रखते हैं, हमने वहां पे फॉर्मूले भी ड्राइव करे, P into D by D T, right, है ना। जब आप नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हो इलेक्ट्रिक डाइपोल को, तो टॉर्क भी आता है और Force भी आ सकता है ना। हाँ, तो नॉन यूनिफॉर्म में force need not be zero, force need not be zero, force आ सकता है, टॉर्क भी आ सकता है जब हम नॉन यूनिफॉर्म magnetic field में रखते हैं। और यही रीजन है कि दो मैग्नेट अट्रैक्ट करती हैं, क्योंकि मैग्नेट्स क्या है, मैग्नेट्स का एनालोगस क्या है, करंट कैरिंग वायर। अपन ने पढ़ा है ना, मैग्नेट्स को सोलेनॉइड मान सकते हो, करंट कैरिंग लूप्स मान सकते हो। अगर करंट कैरिंग लूप्स पे हमेशा magnetic force zero होता तो दो मैग्नेट्स कभी अट्रैक्ट नहीं करती, तो दो मैग्नेट्स कभी अट्रैक्ट नहीं करती। दो मैग्नेट क्यों अट्रैक्ट करती हैं? क्योंकि वो non uniform magnetic field create करती हैं और non non uniform magnetic field में magnetic force लगता है। वरना दो करंट कैरिंग कॉइल्स कभी अट्रैक्ट नहीं करती, पर वो करती है क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में Force लग सकता है। बात समझ में आई, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ?